हे गाइस तो स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल जिसका नाम है krackofficer. जी हाँ, मैं आपको nda cds की English इस समय कवर करा रहा हूँ। spotting error की अगर बात करूँ तो वो सीरीज लेके चल रहा हूँ और मैंने नाउन, प्रोनाउन और आपके question टैग कंप्लीट करा दिए हैं। ठीक है, अब मैं VERB को करा रहा हूँ जिसमें मैं दो पार्ट में ऑलरेडी ला चुका हूँ। जिसने वीडियो नहीं देखी है इसको देखने से पहले एक बार वो प्लेलिस्ट में जाके VERB की वीडियो और जो प्ले जो पुरानी वीडियोज हैं उनको भी देख ले, तो उसको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है nda cds की सीरीज में। खासकर spotting error की बात करूं, मैं धीरे धीरे सबको कंप्लीट कराऊँगा, लेकिन spotting error पे इस समय ज्यादा फोकस दे रहा हूं। ये थोड़ा सा देख, क्वेश्चन भले इसमें कम आए, दस क्वेश्चन आए, लेकिन जो वास्ट पार्ट है उसको जब तक आप सीखेंगे नहीं तब तक हम उस एरर फाइंडिंग को नहीं कर पाएँगे। ठीक है ना। सो उसको ग्रामर को हमें पूरी प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। सो इसलिए आज जो रह गया था इसका spotting error में क्वेश्चंस कुछ रह गए थे, सो मैं आपको आज क्वेश्चन को लेके आया हूं। अब जो भी रह रहे हैं इसमें रूल्स हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देख लेंगे, VERB की बात कर रहा हूं। ठीक है, सो शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन लिखा है, walking along the roads a car knocked him down. क्या लिखा है? Walking along the road a car knocked him down. अब डाउन, अब इस क्वेश्चन में, इस, इस, इस क्वेश्चन में या फिर इस सेंटेंस में आपको क्या एक नजर आ रहा होगा कुछ, walking along the road conditional sentence बन रहा है, a car knocked him down, him आ गया यहाँ पे, लेकिन वॉकिंग अलोंग the road लिखा है। देखना थोड़ा सा मैं कह रहा हूं, इसलिए जिसने वीडियो नहीं देखी ना पहली वाली प्लेलिस्ट से देख ले VERB की, थोड़ा सा समझ में आएगा। ठीक है, walking along the road a car knocked him down, यहाँ पे बात हो रही है सब्जेक्ट। देखिए वॉकिंग अलोंग the road, यहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं आ रहा है, एक car knocked him, knocked him down, तो यहाँ पे सब्जेक्ट ही नहीं बन रहा है। जब सब्जेक्ट नहीं बन रहा है तो यहाँ पे ये सेंटेंस क्या होगा, अ कार अगर ऐसे एज ए सब्जेक्ट बन जाएगा, यहाँ पे क्या सेंटेंस में सब्जेक्ट नहीं दिख रहा है, यानी सब्जेक्ट के बगैर सेंटेंस प्रॉपर नहीं है। लेकिन अगर फिर इस कार को अगर सब्जेक्ट बना दिया जाए तो जो सेंटेंस है वो एकदम उसका मीनिंग ही रॉन्ग हो जाएगी। इसलिए कहीं ना कहीं इसमें क्या कुछ ना कुछ ऐड होगा। एरर कहाँ है इसमें, वॉकिंग वाले साइड में है, वॉकिंग अलोंग the road, तो यहाँ पे कुछ ऐड होगा। क्या होगा, कंडीशनल सेंटेंस आ रहा है ये। सो वॉकिंग से पहले क्या जाएगा, वाइल ही वॉज। देखिए कंडीशनल है इसलिए वाइल लग रहा है। अब कौन वॉक कर रहा है, यहाँ पे लिखा है ना कौन वॉक कर रहा था, समवन मींस लाइक हिम लिखा है, तो वो क्या होगा उसका प्रोनाउन ही। सो वॉकिंग क्या होगा इससे पहले, वाइल ही वाज वॉकिंग, क्योंकि नॉक्ड है तो किसमें होगा, पास्ट टेंस में। ठीक है ना। सो यहाँ पे क्या आएगा, while, while he was walking along the road a car knocked him down. अब ये सेंटेंस जो बना प्रॉपर सही। ठीक है, सो देखिए इसमें कहीं ना कहीं हमें टेंस का भी यूज होता है VERB में। VERB में क्या, देखिए सब एक दूसरे से रिलेट करते हैं जब भी spotting error आता है, इसलिए अभी जो टेंस हमने नहीं पढ़ा है उसको आगे मैं पढ़ा दूँगा, लेकिन अभी जो बता रहा हूं बस उस पर फोकस थोड़ा करते हुए चलेंगे हम। ठीक है, और जिसने टेंस जिसको आता है वो बहुत अच्छी बात है। फिर being a rainy day I had to cancel all my appointments, appointments, being a rainy day, फिर ये सेम कंडीशनल सेंटेंस बन रहा है, बीइंग अ रेनी डे, लेकिन बीइंग से पहले भी तो कुछ लगेगा भाई। बीइंग अ रेनी डे ये सेंटेंस प्रॉपर ही नहीं हो रहा है। जैसे वहाँ पे वॉकिंग अलोंग द रोड, भाई समवन इज वॉकिंग बट कौन वॉकिंग, कहाँ कौन चल रहा है। वैसे ही बीइंग अ रेनी, क्या रेनी डे, कौन रेनी डे, सो उस रेनी डे को भी तो डिनोट करना पड़ेगा, तो इसलिए it being a rainy day I had to cancel all my appointments. Rainy day होने की वजह से, रेनी डे होने की वजह से क्या, I had to cancel all my appointments. So ध्यान रखना कभी भी बीइंग इस तरीके का या हैविंग ऐसे तरीके से सेंटेंस आता है सो वो रॉन्ग होगा केवल अगर ऐसे आ रहा है स्टार्टिंग में। सो उससे पहले क्या होगा, इट बीइंग, ठीक है। नेक्स्ट है as I have worked hard I am confident to pass with flying colours. ध्यान देना, as I have worked hard I am confident to pass with flying colours, ठीक है। यहाँ पे क्या कह रहा है, एक बता दे रहा है, एक, अ, बात बता रहा है, थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे। As I have worked hard I am confident to pass. मैं एक चीज बता दूँ, कुछ सेंटेंस कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जिनमें जैसे ये कॉन्फिडेंट टू नहीं लगता है, उसमें लगता है कॉन्फिडेंट ऑफ। कुछ फ्रेजेस ऐसे होते हैं जिनमें प्रीपोजिशन लगता है उनके बाद, कौन, जैसे कॉन्फिडेंट ऑफ हो गया, टाइड ऑफ हो गया, ठीक है ना। सो उसमें क्या ऑफ लगता है, तो यहाँ पे ये टू तो नहीं आएगा, क्या आएगा ऑफ। और साथ में यहाँ पे क्या आएगा, जीरंड। क्या आएगा, जीरंड। जीरंड क्या होता है, आप जिसने नहीं देखा वो वीडियो देख ले, बाकी हल्का सा बता दे रहा हूँ मैं। जीरंड क्या होता है, VERB प्लस आईएनजी। सो ये क्या हो जाएगा, पासिंग। क्या बन जाएगा, passing. As I have worked hard I am confident of passing with flying colours, ठीक है ना। ध्यान रखना, कुछ में क्या होता है, मैंने कुछ बताया, कुछ फ्रेजेस ऐसे होते हैं जिसके बाद क्या ऑफ भी लगता है, प्रीपोजिशन लगता है, कहने का मतलब मेरा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, you should avoid to go to school as you have severe eye infection. You should avoid to go to school as you have severe eye infection. इसमें क्या होगा, ध्यान देंगे, ये अवॉइड लगा है ना, ठीक है, you should avoid to go नहीं लगेगा, क्या लगेगा यहाँ पे, जीरंड। जीरंड का मतलब अभी बताया मैंने, VERB प्लस I N G. सो ये भी एक फ्रेज है, इसलिए कह रहा हूँ जो मैंने कराए हैं ना उसको थोड़ा सा देख लें, पता चल जाएगा कब जीरंड कौन से फ्रेजेस के साथ लगता है, ठीक है। सो यहाँ भी क्या आ जाएगा, you should avoid going to school as you have severe eye infection.
ठीक है ना? और टेंस के अकॉर्डिंग अगर देखेंगे तो भी देखा जा सकता है, इसलिए लेकिन अभी टेंस पढ़ाया नहीं है तो उसको उतना ज्यादा बोलना नहीं है, ठीक है। The lights went out while we took the examinations. The lights went out while we took the examination. देखिए while लगा है, कंडीशनल और क्या कंटिन्यूटी है इस सेंटेंस में, क्या है? कंटिन्यूटी है। लाइट्स वेंट आउट, लाइट चले गई, while we took the examination. अब पहले बता दूं ये टुक यहां पे क्या होगा भाई, जब कंटिन्यूटी सेंटेंस में आता है तो कंटिन्यूअस टेंस आता है, टेंस भी पढ़ाऊंगा, सो कंटिन्यूअस टेंस आता है। कंटिन्यूअस टेंस में क्या होता है, आईएनजी का टर्म्स में आता है, अगर पास्ट में तो वाज वेयर आता है, प्रेजेंट में तो इज एम आर आता है ना। तो यहाँ पे क्या है, light wents out, that means went लगा है, that means ये क्या है, पास्ट में है। So obviously while we took का क्या हो जाएगा, while we were taking the examination, तब ये सेंटेंस सही होगा। देखिए मैंने पहले ही कहा हर चीज एक दूसरे से रिलेट है, spotting error हो या पूरी English, पूरी English ही, इसलिए तो पार्ट्स ऑफ स्पीच पूरा ग्रामर कहलाता है। तो नेक्स्ट क्या है, I have decided going to Delhi on Friday. अब देखना एक चीज दिखाऊंगा, क्या लिखा है, I have decided going to Delhi on Friday. अब यहां पे क्या लिखा है, गोइंग लिखा है। <laughs> अब यहां होगा to go, I have decided to go. अब बोलोगे भाई यहाँ जीरंड नहीं आया, इसलिए मैं कह रहा हूं वो फ्रेज पढ़ेंगे तो पता चले कब आता है और कब नहीं। और यहाँ पे जब हैव आया, I have decided, ठीक है, I have decided, एक तो टेंस देख लेंगे, टेंस छोड़िए यहाँ पे, अभी मैं टेंस की बार बार बात कर रहा हूं, नहीं करेंगे। I have decided, going की जगह क्या आएगा, टू गो। कुछ फ्रेज ऐसे होते हैं, फ्रेज देख लें, उसके बाद क्या आता है, इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव मैंने पढ़ाया होगा, उसमें क्या होता है, टू प्लस VERB की first form, to plus VERB की फर्स्ट फॉर्म। सो ये डिसाइडेड भी उस इन्फिनेटिव वाले फ्रेज में आता है, एक बार उसको चेक करेंगे, ठीक है। So I have decided to go to Delhi on Friday. इसलिए कह रहा हूं मेरी पहली वीडियो जिसने नहीं देखी है वो प्लीज देख ले, ताकि प्लेलिस्ट में जाके फिर इसको थोड़ा समझने में आसानी रहेगी, ठीक है। I would die rather than to cheat my friends. I would die rather than to cheat my friends. ध्यान देंगे इस सेंटेंस में कहां एरर है फाइंड आउट करने के लिए। क्या लिखा है, I would die rather than to cheat my friends. अब यहां पे मैं बता दूं रेदर देन आ रहा है, ठीक है, रेदर देन आ गया। जब रेदर देन आ जाएगा तो यहां यूज होगा बेयर इन्फिनिटिव। बेयर इन्फिनिटिव क्या होता है पहली वीडियो में जाके देख लीजिए, फिर भी बता दे रहा हूं, जिसमें देखिए इन्फिनिटिव होता है टू प्लस VERB की फर्स्ट फॉर्म, और आईएनजी, लेकिन टू और टू प्लस VERB की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। और इसमें क्या होता है, बेयर इन्फिनेटिव में टू नहीं लगता है, बस इतना सा फर्क होता है। क्या लगता है, टू नहीं लगता है। तो क्या हो जाएगा इसमें, I would die rather than cheat my friends, I would die rather than cheat my friends, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, you need to focus on your study but you need not to waste your time on unimportant lessons, ठीक है। क्या लिखा है, you need to focus on your study but you need not to waste your time on unimportant lessons. ध्यान देंगे, कभी भी नीड या डेयर आ रहा था उसके साथ हम टू लगा सकते हैं, लेकिन नीड नॉट के साथ टू नहीं लगेगा, डेयर नॉट के साथ टू नहीं लगेगा। तो ये वाला मैं पहले बेसिक नियम था बता चुका हूं मैं। तो क्या होगा, you need, you need to focus on your study but you need not waste your time on unimportant lessons, ठीक है। फोकस करिए, इसलिए देखिए कोई भी क्लास क्या जब भी मैं पढ़ाता हूं एक दूसरे से क्या होती है, रिलेट करती है, ठीक है ना। इसलिए पहली वाली प्लेलिस्ट में जाके देखें, कृपा करके देखें, बोल रहा हूं। हाँ, नेक्स्ट क्या था उसको देख लेते हैं। क्या लिखा है, I do nothing but to teach all the time, but to teach all the time. तो इसमें क्या होना चाहिए, देखिए I do nothing लिखा है but to teach all the time. मैंने एक फ्रेज बताई थी, any form of do does, उस तरीके से, ठीक है ना। अगर होता है जैसे do does did, साथ में नथिंग और साथ में बट एक्सेप्ट लिखा होता है, सो उसमें क्या बेयर इन्फिनेटिव का यूज होता है। बेयर इन्फिनेटिव क्या होता है, जिसमें टू का यूज ना होता, सीधा सीधा सिर्फ VERB आती है। सो क्या सेंटेंस सही बनेगा, I do nothing but teach all the times, ठीक है। इसलिए कह रहे हैं पहले वाले क्लास जरूरी है। He thinks himself as a great leader, he thinks himself as a great leader. भाई अब यहाँ पे पॉजेसिव केस आ गया, हिमसेल्फ आ गया, पॉजेसिव प्रोनाउन आ गया, ठीक है, और साथ में एज लगा है। सो भाई ये कभी नहीं हो सकता है, हिमसेल्फ और एज कंपैरिजन नहीं। He thinks himself a great leader, he thinks, वो ग्रेट लीडर की तरह नहीं समझता, वो अपने आप को ग्रेट लीडर समझता है। सो ये क्या होगा, एज नहीं होगा, ठीक है ना। He thinks himself a great leader. I remember meet him 5 years ago. I remember, फिर ध्यान रखना कुछ फ्रेज मैंने पहले ही बता रखे हैं, जीरंड आएगा इसके पास। I remember meeting him 5 years ago, ठीक है।
मीटिंग होगा। हाँ तो नेक्स्ट क्या है? He denied to help him क्या लिखा है यहाँ पे? ही डिनाइड किस, इस तरह के कुछ फ्रेजेस आ रहे हैं, फिर उनमें क्या होगा? जीरंड का ही यूज़ होगा। तो क्या आ जाएगा? ही डिनाइड हेल्पिंग हिम क्या हो जाएगा? He denied helping him correct होगा। नेक्स्ट क्या है? Perhaps you don't know I am having a car and a jeep besides a big house या होम जो भी है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है? Perhaps you don't know I am having a देखिए, कभी भी बात होती है, कोई चीज़ हमारे पास है तो उसको हम I am having a बोलेंगे, वो करेक्ट नहीं होगा सेंटेंस हम क्या बोलते हैं? I have a car I have a key I have this house have I के साथ हैव लगता है। सो I am having नहीं लगेगा। क्या होगा? I have ठीक है ना? ये तो जनरल था, सबको आता होगा। उसके बाद it is known fact that time does not return back once it is lost या it is known fact that time does not return back देखिए रिटर्न भी लिखा है बैक भी लिखा है। समझ सकते हैं सुपरफ्लुअस होता है। अभी तक अगर मेरी वीडियो देखते आए हैं सुपरफ्लुअस क्या होते हैं। रिटर्न भी है बैक भी, दोनों का मीनिंग क्या है? सेम है ना। तो इसलिए क्या होगा? Return once it is lost back नहीं होगा। ठीक है ना? सो करेक्ट क्या बनेगा? It is known fact that the time does not return once it is lost ठीक है? नेक्स्ट क्या है? उसको देख लेते हैं। We must get this letter send as soon as possible क्या लिखा है? We must get this letter send as soon as possible अब यहाँ ध्यान देंगे मस्ट जब भी लगा हो, उसके साथ VERB की थर्ड फॉर्म आती है। VERB की थर्ड फॉर्म आती है। यहाँ पे आप देख लीजिए VERB तो है, ये थर्ड फॉर्म क्या होगी इसकी? Sent S E N T क्या होगी? एस ई एन टी सही से नहीं लिखा S E N T sent so correct क्या होगा यहाँ पे ये wrong we must get this letter sent as soon as possible okay so ये रहे कुछ क्वेश्चंस जो आज मैंने कराए। अब नेक्स्ट स्लाइड में कुछ क्वेश्चंस और हैं, उनको हम कवर कर लेते हैं, ठीक है? हाँ तो देखिए नेक्स्ट स्लाइड में हम ला चुके हैं इसके कुछ और क्वेश्चन उनको कवर कर लेते हैं। क्या लिखा है यहाँ पे? पहला क्वेश्चन है, क्या? He was so inquisitive that he raised many questions in the class ठीक है? He was so inquisitive that he raised many question in the class जब बात आती है, देखिए, यहाँ क्या लिखा ही रोज अब मैं बता दूँ आपको पहले, मैंने पहले ही कहा था जो VERB की जो तीनों फॉर्म है फ़र्स्ट सेकंड एंड थर्ड उनको आप देख लेंगे। अगर आपके पास नहीं है देखने का इंतज़ाम तो आप मेरे से कहेंगे मैं पीडीएफ दूँगा बट देर यहाँ कोई भी अभी तक कमेंट नहीं आया। ठीक है ना? अगर आ जाता तो मैं अवेलेबल करा देता। हालाँकि आप उम्मीद करता हूँ कि आपके पास ग्रामर बुक अगर है तो वहाँ से आप इसको पूरा देख लेंगे और फिर समझने में आसानी और रहेगी। उसको याद होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है?
So he was so inquisitive that he rose many questions in the class. यहाँ पे ये रोज दिख रहा है ना, rise rose risen, rise rose risen. ये राइज क्या होता है? सूरज, the sun rises in the east, उगना, इसका मतलब क्या होता है? उगना। अब यहाँ question वो, वो इंक्विजिटिव है, सो इसलिए वो question ज्यादा कर रहा है। सो उसके लिए वो अगर हाथ उठाएगा तो क्या राइज होगा, उगेगा क्या? तो ये तो बिल गलत हो जाएगा ना। तो उस टर्म्स में क्या होगा? राइज रेज रेज्ड, क्या होगा? रेज होगा, raised, R A I S E D, raised. Question कर रहा है ना, so R A I S E D, raised. So क्या होगा? He was so inquisitive that he raised many questions in the class, ठीक है ना। तो ये करेक्ट फॉर्म है। He was born of poor parents but brought up and in an affluent family. He was born of a pure, uh, poor parents but brought up in an, uh, affluent family. So यहाँ पे एक और वर्ड दिख रहा होगा, कभी भी ध्यान देंगे, सेंटेंस पढ़ेंगे हम, कभी भी VERB को, VERB का एरर फाइंडिंग कर रहे हैं तो पहले सेंटेंस में थोड़ा सा फोकस करेंगे। मैंने पहले ही बताया हमें ट्रांसलेशन की कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं ट्रांसलेशन की। ऑटोमेटिकली अगर हम इसके ग्रामर के नियम को जानते हैं तभी तो, और बिल्कुल इस, अ, spotting error में ट्रांसलेशन करेंगे तो फंस जाएँगे, कभी होगा ही नहीं, ठीक है ना। सो इसलिए इसको क्या करना है, जो इसके बेसिक नियम है हम उसको फॉलो करना है। अब यहाँ पे देखिए बॉर्न लिखा है, क्या लिखा है? Born, bear, B E A R की बात कर रहा हूं, बियर बोर बॉर्न, एक ये होता है बियर बोर बॉर्न, ठीक है ना। सो इसमें एक चीज मैं लिख के, लिख के क्या दिखाऊं, अभी जगह कम है, यहां लिख देता हूं फिलहाल, bear bore born, bear bore born. अब इस दोनों सेंटेंस, दोनों वर्ड जो मैंने लिखे हैं थोड़ा सा ही फर्क है। एक का फर्क क्या है मैं बता देता हूं। जो नीचे वाला है इसका मीन्स है to give, to produce an offspring, means, uh, जन्म लेना, बर्थ से रिलेटेड बात आ रही है। और यहाँ पे जो बात आ रही है बियर करना, I can't tolerate this. So ये टॉलरेशन यानी टॉलरेट करने वाली बात आ रही है, टॉलरेट बर्दाश्त, ठीक है ना। सो यहाँ पे जो सेंटेंस आ रहा है, he was born of poor parents, so poor parents से बॉर्न हुआ, जन्म हुआ है, सो उसके केस में बी ओ आर एन होगा, ना कि क्या लगेगा बी ओ आर एन ई। जन्म के लिए बॉर्न लगता है, बॉर्न नहीं, बी ओ आर एन ई नहीं लगता है, ठीक है। अब देखेंगे नेक्स्ट question क्या लिखा है, when calamity fell the villages they faced it bravely. देखिए कैलामिटी मींस होता है calamity, C A L A M I T Y, natural disaster like landslide, earthquake, ठीक है, जो प्राकृतिक आपदाएं होती हैं वो कहलाती हैं। तो कभी भी ये आती हैं, एक ये क्या है, एक बैड सिचुएशन है, ठीक है ना, बैड सिचुएशन है, कुछ गलत होता है तो उसको हम फेल नहीं कहते हैं, बी फेल कहते हैं। क्या कहते हैं? Befell. To happen means कुछ होने वाला है जैसा, लेकिन वो कैसे, बाय डेस्टिनी, बाय फेट, या फिर कह लें बाय नेचुरली, ठीक है। सो उसको क्या कहते हैं? व्हेन कैलेमिटी फेल, रॉन्ग हो जाएगा। क्या होगा? When calamity befell the villages, मैंने बताया ना बीफेल, जब नेचुरल कुछ इवेंट ऐसा हो रहा है, नेचुरली हो रहा है, ठीक है, सो उस केस में क्या लगेगा? बीफेल लगेगा। So they fixed faced it bravely. Next क्या है? The assassin was convicted and and ordered to be hung, H U N G hung. यहां पे क्या लिखा है देखिए, यहां भी मैं बता दूं क्या लिखा है, H U N G hung. इस हंग का मतलब कुछ और ही बन जाता है। खुट्टी का वर्ड आपने सुना होगा, खुट्टी दरवाजे पे लकड़ी की टांग देते हैं या दीवार पे गाड़ देते हैं कील, और उसमें कपड़ा टांगना, तो ये वो हंग के लिए यूज होता है word H U N G hung. और हमें क्या यूज करना है, बात हो रही है असासिन की, वो कन्विक्ट है तो ऑर्डर उसको क्या मिला कि उसको फांसी पे लटकाया जाए। जब फांसी की बात आती है तो हैंग्ड यूज होता है, हैंग्ड VERB की थर्ड फॉर्म हैंग्ड यूज होता है, ना कि हंग। हंग होता है खुट्टी के लिए यूज। हम इसका हैंग वाला देख लेना आप, अगर आपके पास है, ठीक है, VERB की फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म। देखिए उसको जानना बहुत जरूरी है, तभी VERB भी सॉल्व होंगे। भाई हम तो समझ लेंगे हाँ सही है, लेकिन कैसे समझेंगे, हमें VERB की फॉर्म तो पता होनी चाहिए ना, ठीक है ना, तो उसको फोकस करेंगे। When I was young I can run faster than Arvind. क्या लिखा है? When I was young I can run faster than Arvind. अब यहां देखेंगे I was है और यहां पे कैन है, ठीक है, तो पीछे भी मैंने पढ़ाया है, इसलिए स्लाइड देख लेंगे पहली वाली वीडियो जो प्लेलिस्ट में है, बात कर रहा हूं VERB की, ठीक है, कैन कुड मॉडल्स के बारे में मैंने पढ़ाया है, ठीक है। सो ये कैन क्या है? प्रेजेंट सिचुएशन को, सकना जिसको हम कहते हैं, प्रेजेंट सिचुएशन को दर्शाता है। लेकिन यहाँ पे बात हो रही when I was young, past में बात हो रही है। सो यहाँ पे पास्ट के केस में हम क्या लिखते थे, किसी एबिलिटी वगैरह को दर्शाने के लिए पास्ट में क्या लिखते थे? कुड। सो यहाँ पे क्या होगा? Could. When I was young I could run faster than Arvind, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। Mohan needs not come here as it is getting dark. क्या लिखा है? मोहन नीड्स। अब देखिए यहां पे मैं बता दूं क्या लिखा है, मोहन के साथ नीड्स नहीं लगेगा, मोहन के साथ नीड्स कैसे लगेगा? एस नीड के साथ एस नहीं लगेगा। मोहन नीड्स नीड्स का मतलब क्या हो गया? वो एज अ मेन VERB काम कर रहा। यहाँ पे मेन VERB क्या? मोहन थोड़ी मेन VERB ये तो एज अ मॉडल काम कर रहा है। मॉडल ठीक है ना? हेल्पिंग VERB जिसको हम कह सकते हैं एज अ वो काम कर रहा है। तो अगर ये मेन VERB होता तो हम कहीं ना कहीं नीड्स लगा लेते हैं। लेकिन यहाँ पे तो ये एज अ मॉडल काम कर रहा है सो उस केस में एस नहीं लगता है नीड्स के साथ। सो क्या होगा? मोहन नीड ओनली क्या होगा? मोहन नीड ओनली नहीं, Mohan need not come here as it is getting dark Mohan need ये होगा, मोहन नीड ठीक है? नेक्स्ट क्या है? Waste material should be recycle if possible बात हो रही है वेस्ट मटेरियल शुड अब शुड आता है तो उसके साथ में होगा VERB की थर्ड फॉर्म और ये रिसाइकल VERB की थर्ड फॉर्म नहीं है। देख लेंगे, इसलिए मैं कह रहा हूँ VERB की first second third form most important है इसको जानने के लिए। तो क्या होगा? R E C Y C L E D recycled क्या हो जाएगा? Waste material should be recycled if possible ठीक है ना? नेक्स्ट question क्या है? The police think that he may be there yesterday at the scene of crime the police think that he may be there yesterday at the scene of crime. बात आ गई यहाँ पे यस्टरडे बीते हुए काल की, बीते हुए समय की पास्ट की। सो, ये जो मे है इसलिए कह रहा हूँ पीछे वाली वीडियो देख लीजिए हर टॉपिक हर question जो बन रहा है जो मैंने पढ़ाया उसी पे तो बन रहा है। फोकस करेंगे तभी होगा कुछ। तो यहाँ पे क्या है ही मे बी there मे के लिए नहीं होगा क्या होगा? He might क्या होगा? पास्ट में ही माइट पास्ट की बात हो रही है ना। सो question करेक्ट क्या बन जाएगा हमारा ये sentence the police think that he might be there yesterday at the scene of crime. Okay, so next question है, if you get good marks I shall be happy as much as you. You क्या लिखा, if you get good marks, okay, so I shall be, नहीं मैंने तो पहले ही बता दिया, यहाँ पे बी लगेगा <clears throat> सेल के साथ यहाँ पे क्या लगेगा, बी लगेगा। ठीक है, मेन VERB नहीं है ना यहाँ पे, शेल के साथ भाई ये मेन VERB भी तो लगेगा, तो be as a main verb यहाँ पे काम करेगा। शेल तो क्या है, मॉडल है, ठीक है, ऑक्सिलरी, मॉडल ऑक्सिलरी VERB है और उसके साथ में बी लगता है। ठीक है, next, I think the news might true. देखिए यहाँ भी अभी तक बी वाले बताते ही आया था, ये भी वही मॉडल है तो इसके साथ में भी क्या लगेगा, be. I think the news might be true. ठीक है, सो आज इस तरीके के मैंने question करा दिए। उम्मीद करता हूँ आप अगर इसको प्रैक्टिस करेंगे तो VERB से रिलेटेड भी question आपके नहीं छूटेंगे।
और इसको करने के लिए कुछ ना कुछ टेंस की भी ज़रूरत पड़ती है, हम उस पार्ट पे भी हम जल्द ही पहुँचेंगे। तो हमारा क्या क्या कंप्लीट हो गया? नाउन हो गया, प्रोनाउन हो गया, क्वेश्चन टैग्स हो गए एंड VERB हो गए, ठीक है। हमने इनमें क्वेश्चन बना के देखे, स्पॉटिंग एरर्स भी करके देखे, ठीक है। अभी सिर्फ़ मैं क्या कर रहा हूँ, आपको एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, कॉन्सेप्ट बता दे रहा हूँ, साथ में क्या कर रहा हूँ फिर क्वेश्चन दे दे रहा हूँ उसको, उसमें और जो रूल्स हैं उनको बता दे रहा हूँ। यही कर रहा हूँ मैं, क्यों? क्योंकि सिर्फ़ spotting error को अभी समझा रहा हूँ। अभी हमारे पास अप्रैल का टाइम है, मैं पहले से ही बता चुका हूँ। सो हम धीरे धीरे, उम्मीद है इस महीने तक आ, हम इसको कंप्लीट कर लेंगे spotting error के जो भी रह रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद हम धीरे धीरे फ्री हो जाएँगे। तो फ्री का मतलब बिल्कुल फ्री नहीं, हम नेक्स्ट लाइक साइंस है जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साइंस में बनते हैं। हालाँकि मैं मैथ की अगर बात करूँ तो मैं प्लस टू का मैथ मैं ऑलरेडी कह चुका हूँ कि सीबीएसई की मैं जो टेंथ मैथ टेंथ और ट्वेल्थ की मैथ करा रहा हूँ, जो भी आपका पोर्शन उसमें से बनता है वहाँ से आप सेलेक्ट करके वहाँ से देख सकते हैं। कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ा रहा हूँ, उनको तो फायदा है, आप भी वहाँ से फायदा उठा सकते हैं, ठीक है। और बस बाकी साइंस हो गया आपका, साइंस को मैं कंप्लीट कराऊँगा इसके बाद। उसके बाद जो अगर आप जो करंट अफेयर के लिए मैं कुछ क्वेश्चन वीकली डालूँगा, मैं अभी समय नहीं मिल पा रहा है क्योंकि मेरे को यूपीएससी का भी मैं पार्ट करवा रहा हूँ जिसमें ज्योग्राफी हो गई। देखिए आपका जो पोर्शन हो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ज्योग्राफी हो गई, हिस्ट्री हो गई या पॉलिटी का पार्ट हो गया, ठीक है, जनरल अवेयरनेस में आते हैं ये सब, ठीक है। तो वहाँ से आप उठा के सीधे सीधे कुछ एक दो वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, ठीक है ना। और अगर कुछ प्रॉब्लम या समस्या या कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बताइएगा, मैं इस पर सुधार करूँगा और आपकी मदद करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट पार्ट हम जल्दी लाते हैं, तब तक के लिए गुड बाय और जय हिंद।